नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes. दोस्तों आज मैं आपके लिए time study के बारे में बताऊंगा। Time study industrial engineering and ergonomic subject के अंदर आता है। Time study क्या है, कौन-कौन सी मेथड्स हैं एंड time study से क्या फायदा है, तो आज time study के बारे में कंप्लीट डिटेल जानेंगे। तो दोस्तों जो भी छात्र PK Classes से कुछ गेन करना चाहते हैं या किसी टॉपिक पर अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। स्क्रीनशॉट लेने से, एक मिनट वीडियो वॉच करने से आपका ना तो कोई कॉन्सेप्ट क्लियर होगा और ना ही आपको कुछ समझ में आएगा। इसलिए आप वीडियो को अंत तक देखने की कोशिश करें जिससे आपके डाउट्स क्लियर हो सकें। तो सबसे पहले हम time study क्या है। Time study एक ऐसी तकनीकी है जो उपयोग करते हैं किसी भी टास्क पे जो परफॉर्म करने में समय लगता है उसको। Means time study is a technique which use to determine the time required to perform the work by a qualified worker. Means इस तकनीकी के द्वारा जो वर्कर के द्वारा, एक स्किल्ड क्वालिफाइड वर्कर के द्वारा किसी भी टास्क को कंप्लीट किया जाता है तो उसमें जो समय लगता है, इस समय को कैलकुलेट करने के लिए, इस समय को निकालने के लिए हम time study का उपयोग करते हैं। The time and motion study help to fixing wages and intensive of workers. Means time study करने से हम वर्कर्स का वेजेस एंड वर्कर्स को जो इंटेंसिव देते हैं ये देने में हमको मदद मिलती है। ठीक, अब दोस्तों जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जिनने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वह चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। तो इसका मतलब है कि जैसे आप किसी कंपनी में काम कर रहे हो तो यदि आप अतिरिक्त वर्क करते हो, सपोज आपका टाइम होने के बाद टू आवर्स आप अतिरिक्त काम कर रहे हो, तो इसका कंपनी आपको कुछ इंटेंसिव देगी, कुछ मनी देगी। लेकिन जब कंपनी को पता है कि यदि आपने टू आवर्स काम किया तो टू आवर्स में इतने प्रोडक्ट बन के रेडी हो जाएंगे, लेकिन आपने दस बनना चाहिए, एक बनाया, तो कंपनी आपको टू आवर्स का इंटेंसिव या अतिरिक्त पैसा कैसे देगी, किस बेसिस पे देगी? तो इससे क्या होता है कि time study से जब कोई क्वालिफाइड वर्कर किसी भी टास्क को कंप्लीट करता है तो उसको कंप्लीट करने में कितना समय लगा, इसका मतलब है कि वो टास्क कंप्लीट करने में उसको पांच मिनट लगे तो अदर्स वर्कर के लिए पांच मिनट लगना चाहिए।
कई लोग क्या होता है कि सीरियसली काम नहीं करते हैं, अपने टास्क को कंप्लीट नहीं करते हैं और एक छोटे से काम को तीन दिन लगा देते हैं, जबकि वो काम आपका एक दिन में कंप्लीट हो सकता है। तो आप सोचो कि कंपनियाँ इस तरह से कैसे पे करेंगी उसके लिए। तो इसके लिए क्या होता है, सबसे पहले time study करते हैं और इससे हमें किसी भी एम्प्लॉय के लिए, किसी भी वर्कर्स के लिए वेजेस इंटेंसिव देने में बहुत आसानी होती है। अब इसकी कौन-कौन सी मेथड्स हैं? Methods of time study, first stop watch method, second time recording machine and third is motion picture camera. ये तीन मेथड्स हैं जिसके द्वारा time study की जाती है। अब इसमें सबसे पहले stop watch method. Stop watch method जो है, इस मेथड में स्टॉप वॉच का उपयोग करते हैं टाइम की स्टडी करने के लिए। The stop watch is very accurate and preferable graduated in decimal so that it can record even up to 0.01 minute. Means जो स्टॉप वॉच है ये हमारी टाइम रिकॉर्ड शीट के साथ मशीन शॉप पे क्या होती है, कनेक्ट होती है। अब इस स्टॉप वॉच की सहायता से हम जो काम करते हैं उस काम के समय को ये स्टॉप वॉच क्या करेगी, रिकॉर्ड करती है। स्टॉप वॉच का जो डायल है ये ग्रेजुएटेड है और ये रिकॉर्ड कर सकता है 0.01 मिनट को भी, इतने के समय को भी रिकॉर्ड कर सकता है। It has two pointers, इसके दो पॉइंटर होते हैं। The large pointer revolves at a speed of one revolution in one minute. जो बड़ा वाला कांटा है, बड़ी वाली सुई है इस वॉच की, ये रिवॉल्यूशन, एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करती है एक मिनट के अंदर। And its dial is divided into hundred division. इसका जो डायल है जीरो से लेके हंड्रेड डिवीजन्स में क्या है, पूरी इसके 360 डिग्री डिवाइड है, ठीक। एंड जो स्मॉल पॉइंटर है ये रिवॉल्व करता है at a speed of one revolution in thirty minutes. Means यह एक चक्कर घूमेगा छोटा वाला पॉइंटर 30 मिनट में, ठीक। तो इस तरह से जब हम कोई भी टास्क है, आपको कोई काम दिया गया है तो उस काम में आप कितना समय ले रहे हो, इसका एक एक सेकंड आपका काउंट होगा। तो ये जब स्किल्ड वर्कर या क्वालिफाइड वर्कर किसी वर्क को परफॉर्म करते हैं, कोई टास्क को कंप्लीट करते हैं, तो उसके द्वारा कितना समय लगा लगता है, इसको हम स्टॉप वॉच मेथड से कैलकुलेट कर सकते हैं। और जो टाइम रिकॉर्ड शीट होती है इसमें हम नोट डाउन करते जाएँगे, पेन से मेंशन करते जाएँगे डेटा को, ठीक। इसको फर्स्ट मेथड जो है ये होती है स्टॉप वॉच मेथड। सेकंड है time recording machine.
This type of machine, इस प्रकार की मशीन है या पेपर टेप। इसमें क्या होता है, एक पेपर होता है जो टेप होता है, which rotates on two rollers. दो रोलर्स होते हैं, उस रोलर पे पेपर क्या होता है, रोटेट्स करता है एक समान स्पीड से, यूनिफॉर्म स्पीड से। रोलर घूमेंगे उस पर पेपर होगा, रोटेट होगा यूनिफॉर्म स्पीड से। This paper tape is graduated in such a way that it gives timing in a fraction of minutes. ये जो पेपर होता है इस पे क्या होता है, स्केल बना होता है। इस तरह से स्केल बना होता है कि जिसके एक एक मिनट को हम इससे नोट करके काउंट कर सकते हैं। The readings can be seen and recorded through a slit provided in the casing of equipments. इसकी जो रीडिंग्स है उसको हम देख सकते हैं और उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं, नोट कर सकते हैं जो इस इक्विपमेंट पे बनी हुई है स्केल। ठीक, this method eliminated errors of the stopwatch method. Means ये जो हमारी सेकेंड मेथड होती है, ये फर्स्ट मेथड में जो एरर्स आती है, जो मिस्टेक होती है, उसको क्या कर देती है, एलिमिनेट कर देती है। इसमें वो मिस्टेक्स नहीं आती है। क्लियर। थर्ड है motion picture camera. This method camera is drive. ये जो मोशन पिक्चर कैमरा है ये मोशन स्टडी में भी आता है। तो इस मेथड से हम क्या करते हैं, इसमें जो कैमरा होता है ये कांस्टेंट स्पीड से क्या होता है, ड्राइव होता है, चलता है सेवरल रेंजेस, अलग-अलग रेंजेस में। And time taken by each film can be calculated. इसमें प्रत्येक फिल्म में कितना समय लगता है, जैसे एक ऑपरेशन आपने किया तो उसमें कितना समय लगा, दूसरा ऑपरेशन किया तो कितना समय लगा, तो ये हमारा क्या करता है, टाइम को लेता है, प्रत्येक फिल्म का कैलकुलेट किया जाता है। Hence we knowing the number of films covered by one operational elements. किसी एक टास्क को कंप्लीट करने में कितने नंबर ऑफ फिल्म्स कवर हुए हैं, the exact time can be found. इससे हम एग्जैक्ट समय को कैलकुलेट कर लेते हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए हम देखें एग्जाम्पल के तौर पे, for example if camera was set at 100 film per minute, यदि कैमरा इस तरह से सेट है जो हर मिनट में 100 फिल्म को क्या कर रहा है, कैप्चर कर रहा है, रिकॉर्ड कर रहा है, and each film takes 0.001 minute, प्रत्येक फिल्म में यदि 0.001 मिनट लगता है, and if in operational element cover 68 film, मान लो जो ऑपरेशन है उसमें 68 फिल्म कंप्लीट हुई है, then the time required for this element would be 0.001 into 68 equal to 0.068 minute. ये हम इस तरह से इसका टाइम है जो कि कैलकुलेट कर सकते हैं motion picture camera Method के थ्रू। ठीक, नाउ इसके फायदे, आखिर time study क्यों करते हैं? तो it is required to plan for future production. यदि हम भविष्य में कोई प्रोडक्शन करना चाहते हैं, कोई प्रोडक्ट बनाना चाहते हैं, तो इसमें हमको मदद मिलती है। कैसे? Estimation of machinery requirement means हम कोई बिजनेस कर रहे, कोई इंडस्ट्री में प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रहे, तो उसका हमें एस्टीमेट बनाने में कि कितने मशीनरी या इक्विपमेंट की आवश्यकता पड़ेगी वो पता चल जाता है। एस्टिमेशन ऑफ प्रोडक्शन कॉस्ट, कितना खर्चा आएगा इसका भी पता चल जाएगा कि 10 वर्कर काम करेंगे तो 15 दिन में कंप्लीट कर देंगे, तो 10 वर्कर की सैलरी इतनी होगी, इतना मटेरियल्स लगेगा, ये सारे एस्टीमेट हम कर सकते हैं। ये भी एक बहुत बढ़िया फायदा है। Next, estimation man power requirements, कितने आदमी लगेंगे, कितने एम्प्लॉय की नीड होगी इस टास्क को कंप्लीट करने के लिए, ये time study से क्लियर हो जाता है। ठीक, एस्टिमेशन डिलीवरी डेट, अब हम किसी भी प्रोडक्ट की डिलीवरी करना है तो उसकी डेट का भी एस्टिमेशन लगा सकते हैं कि भाई इतने प्रोडक्ट बनाने में हमको 10 दिन लगेंगे तो हम उसको 11वें दिन की डिलीवरी की डेट देंगे। कोई आप टेलर के पास पैंट सिलाते हो तो वो एक डेट देता है, उसको पता रहता है कि हमारे पास इतना काम अभी है, इसके बाद हम इसको इस डेट तक कंप्लीट कर लेंगे। उसके पास टाइम की स्टडी है तो उसके अकॉर्डिंग ही आपके बिल में डेट मेंशन करेगा। ठीक, एस्टिमेशन ऑफ लेबर कॉस्ट, जो एम्प्लॉय होते हैं, जो मजदूर होते हैं, उनकी कितना खर्चा देना पड़ेगा, कितना पैसा लगेगा, इसका भी एस्टिमेशन हम time study में कर सकते हैं। सेकेंड है time standard help in evaluation of performance as in following cases, means the evaluation of productivity of various work station. जितने भी हमारी इंडस्ट्री में वर्क स्टेशन है, मशीन शॉप है, उन सभी की प्रोडक्टिविटी निकालने में भी हमको सहायता मिलती है time study से। And for development of individual incentive plan, एक एक एम्प्लॉय का इंसेंटिव देने का जो प्लान होता है वो time study से परफेक्ट कैलकुलेट किया जा सकता है। कहने का मतलब है कि आपकी कंपनी में 10 लोग काम कर रहे हैं और 10 लोगों का परफॉर्मेंस सेम तो हो नहीं सकता, ये आप भी जानते हो, सबका अलग-अलग होगा। तो जो बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा हम उसको अतिरिक्त इंसेंटिव देंगे, उसकी सैलरी के ऊपर कुछ अतिरिक्त बोनस दे सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि यदि हमें time study नहीं है तो या तो हम सबको दें, तो ये तो उचित नहीं है। तो वो उसको पे करेगा इंसेंटिव जो जिसका टास्क कम समय में कंप्लीट हो रहा है, क्योंकि उस लिमिटेड टाइम में वो चार प्रोडक्ट बना रहा है, कोई वर्कर दो प्रोडक्ट बना रहा है, कोई एक बना रहा है, तो एक वाले को हम चार बराबर दें ये तो गलत हो जाएगा, अन्याय है। तो इसका मतलब है time study से हम इंडिविजुअल इंसेंटिव प्लान बना के एक एक पर्सन को इंडिविजुअल बेनिफिट दे सकते हैं। तो इसलिए हमारी time industry IndustrialEngineering and ergonomic के अंदर आती है, जो काफी इंपॉर्टेंट होती है किसी भी बिजनेस को सक्सेस करने के लिए या कोई प्लानिंग करने के लिए। ओके, I hope आपको वीडियो समझ में आया होगा और आपका डाउट कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड वीडियो को लाइक करें। Thank you.